Hello everyone and once again welcome to WS Cube Tech YouTube channel, मैं हूँ मर्तस्कीर आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले Security and Manual Action Reports के बारे में जो हमको देखने को मिलती ही Google Search Console में Last वीडियो में हम लोगों ने discuss किया enhancement के बारे में उससे पहले हम लोगों ने Dex के बारे में बात किया था, Overview के बारे में बात किया था, तो आज का जो टॉपिक है वो Manual Actions और Security Issues से related होगा, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, बहुत बड़ी मैंने बताया था आपको कि जैसे कि Google आपकी website को review करता है, ठीक है, बट कई बार ऐसा होता है, कि आप उसके algorithm से बच जाते हैं, तो in that case, अगर कहीं बाहर से कोई manually जो है, आपके website को report करता है, किसी SEO point of view से, सबोस करते हैं, आप black hat SEO कर रहे हैं, उसके point of view से कोई reviewer जो है, वो से आपकी website के लिए report करता है, कि ये website जो हो false method से rank हुई, in that case, आपकी website को पर manual action लिया जाएगा, और हो सकता है, उस manual action की आपको information भी न दी जाए, कि आपकी website पर manual action लिया जा रहा है, और वहां पर issue detect कर दिया जाएगा, तो जो Google की guidelines, अगर हम बात करें, Google का help center कहता है, manual action के ब manual action के थुरू आप अंडर, जो है, वीविविविटी आते है, Google search console के, तो हो सकता है, कि आपकी website को search result से ही बाहर निकाल दिया जाए, और फिर आपको वापस उपको rank कराने में मुश्किल हो, और ये depend करता है, कि यहाँ पर वो issues किस type के, अगर कोई बहुत high issues होंगे, कोई अच problem का fix तो आपको तभी पता चलेगा, जब आपको यहाँ पर यह list होगा, कि यहाँ पर कौन कौन से issues है, तो probable कौन कौन से issues हो सकते हैं, यह आप देख सकते हैं, यहाँ पर list of manual actions जो लेता है Google, manual reviewing के basis पर, user generated spam, spamming free host, यह सारे बहुत सारे बहुत सारे यहाँ पर आपको options दिख जिसे cloaked images है, hidden text और keyword stuffing है, एक ले लेते हैं, बहुत common सी चीज़ है, hidden text या keyword stuffing को लेकर manual action हुआ है Google का, so in that case, आपकी जो site, website block करी गई है, website को such engine से बाहर किया गया है, उसका solution आपको यहाँ से मिल सकता है, first reviews Google's website guidelines on hidden text and keyword stuffing, पहले तो आपको guidelines पता होनी चाहिए, क्या होता है, उस उसके बाद URL inspection tool आपको use करना है, और उसे आपके अपने content visibility वगरा चेक करना है, ठीक है, कि as a human user आप उसको किस तरीके से देख पा रहे हैं, आप अपनी website पर जाकर उसको देखें, उसके बाद बहुत सारे यहाँ पर options आपको दिये हुए हैं, ठीक है, और जैसे यहाँ पर दिया हुआ है, title tag, all text, strings को आप देखें, repeated words को, बहुत सारी चीज़ है, remove any such words or other instances for keyword stuffing, जो उसको ठीक करे, keyword density को वहाँ तक, जो इनकी guidelines की को लेकर आए, तो इस सारे चीज़ों को करने के बाद वाद वापस आपनी website review पर डालेंगे, तो in case आपकी website के उपर अगर वो methods जो इस चीज़ को आप चेक करते रही है, अभी इस particular website पर कोई भी manual action नहीं है, इसने आपर no issues दिखा रहा है, बट इन सरीके से बहुत सारे manual actions हो सकते हैं, अगर हमारी website के उपर problem है, ठीक है, तो जो Google खुद लेता है, अपने reviewers के through, उसके basis पर यहाँ पर manual actions होते हैं, so दूसरी website चलते हैं, देखते हैं, वहाँ पर क्या कुछ manual actions हों है, I hope यहाँ पर भी नहीं हो, so it's not over here also, चलिए manual action के बाद बात करते हैं, अब लोग security issues के उपर, so security issues कब आपकी website पर detect होते हैं, जब आपकी website को Google crawl कर रहा होता है, उस वक्त लगता है, कि आपकी website में कुछ technical issue है, कुछ security क issue है, मतलब user अगर आएगा, तो उसकी privacy को लेकर कुछ issue है, जो आपने, जो है अपनी privacy policy हो गएरा में mention नहीं करका है, तो इस type की जो चीजे होती है, server को लेकर कुछ issue है, technical aspects हो गए, तो इन सारी चीजों के issues को यहाँ पर security issues के अंदर Google mention करके आपको देता है, so यहाँ पर भी कोई issues है नहीं, इसलिए आपको नहीं दिख रहा है, बट यह issues किस तरीके से हो सकते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं, phishing and deceptive sites हो सकती है, phishing purpose से अगर आप use कर रहे हैं, कोई website को और Google उसको crawl कर रहा है, तो उस website को issues में यहाँ पर डाल के वो आपको search engine से बाहर निकाल है, malware infection type, code injection, error template या, sql injection, cross site malware warnings है, hack type है, hack type के तीन हो है, तो यह कुछ जो security point of view से जो related चीज़ है, अगर इस category में आप fall होते हो, तो आपको यहाँ पर security issues में, आपको यहाँ पर block कर दिया जाएगा, आपको search engine से बाहर कर दिया जाएगा, fine, so अगर मैं आपको यहाँ यहाँ किस तरीके से यह जो issues है, यह detect होते हैं, so यहाँ पर क्योंकि है, नहीं मेरे पास issues, यहाँ पर सब कुछ ठीच चल रहा है, इसलिए मैंनी screenshot है, एक हमारा Google से लिया हो, तो मैं वही आपको दिखा रहा हूँ, six issues detected, Google has detected harmful content on some of your site's pages, we recommend that you remove it as soon as possible, until then, browsers such as Google Chrome will display a warning when users visit or download a certain files from your site, ठ ठीक है, so एक बार अगर आप इसको कर चुके हैं, so उसको आप done fixing में फिर से request कर सकते हैं, review का इस तरह की से detected issues आपको दिखाई देते हैं, so अभी reporting के point of business बहुत important नहीं है, बड़ जब issues आते हैं, तब यह चीज़ ultimately बहुत important हो जाती है और आपको इसको resolve करना पड़ता है, क् यहीं से आपकी site का in होना या out होना decide होता है, तो Google की नजर में, Google की penalty से बचने के लिए, Google की नजर में अच्छी reputation मनाया रखने के लिए, search engine में राइंग कराने के लिए, आपको इन चीज़ों पर ध्यान देना होगा, इन reports पर ध्यान रहना होगा, security manual action से बचे रहना होगा, तो दोस्तों इस particular वीडियो में इतना ही, जैसे मैंने आपको बताया था, बहुत lengthy वीडियो यह नहीं है, और next वीडियो में हम लोग cover करने वाले links होगारा के बारे में, vacins होगारा के बारे में, यहाँ पर कितनी information, search control में हमको मिलती है, इन सारी चीज़ों को discuss करेंगे हम लो दूड़ियों in the next video, till then, very good bye